जो श्रिया बेटा जो आज का टॉपिक है उसका डिट्रेमेंट के पार्ट करिए जिसमें और इंवर्स और इंवर्स और स्क्वाइर मैट्रिक्स को सबसे पहले समझते जैसे कोई मैट्रिक्स हमारे सामने है 2345 अगर इस मैट्रिक्स को हम इसका ट्रांस्पोज निकलना चाहें तो हम इसके पर डैश लगा देगे तो तो क्या वह जाएगा को कॉलम में कर देंगे और कॉलम को रो में यानि की रो और को हम कर देंगे ठीक है तो तो बाइज का जो ट्रांस्पोज होगा वो होगा टू थ्री फॉर फैसे यह पहले तो रो वालब था टू थ्री एक कॉलम बन गया ठीक है यह तक बास अब आता है उप के बारे में आपको समझाते है थोड़ा सा एक कोई मैट्रिक्स है हमारी या ठीक है इसके बारे में बात करेंगे एक कोई हमारे साम लिए स्क्वाइर मैट्रिक्स है क्या है इस्क्वाइर मैट्रिक्स हमारी क्योंकि हम डिटर्मेंट चैप्टर पढ़ रहे हैं इसमें स्क्राइर मैट्रिक्स की बात करना हमें यह सकेंड डॉर्डर का भी हो सकता है बस आपके कोर्स में सब्सक्राइं को नोड कर लेंगे एक जो गोल्म डेश जाएगा अब आता है कैसे बनाता यह मैं आपको कैसे बनाते ही फिर भी कर देता हूं को फैक्टर कैसे बनाएंगे ठीक है जैसे कि हमारे लिए कोई क्वेश्चन लेंगे ठीक है चलिए लेते हैं मिल गया वन माइनस वन एंड टू थ्री वन माइनस टू यहां पर नहीं आया पास में माइनस टू है ठीक के साथ है सबसे पहले सबसे आसां तरीका क्या है कि हम यह जो है इसको मॉड़ फॉर्म में लिख लेंगे रिखने के सबसे आसान तरीका क्या है इसको मॉड़ फामिल्य लिया एसे लिखें यह होगे हमारे लिए अब इस जिटर्मिंट के या इसको डिटर्मिंट कर ले कहले या मैट्रिक्स कहले भी बना ले दोनों को किस्टिडर कर सकते हैं ऐसे भी कर सकते हैं कुछ नहीं ओग्सिम निकालेंगे को फैक्टर मैक्रिक्स निकालेसे लिए यहां होती है कि इसके एलिमेंट होते रिस्पेक्टिफशली ली ए वन वन ए वन टू ए वन थ्री मैं भी आपको फॉर्मिले सिखाऊंगा फिर बीना फॉर्मिले स्काऊंगा ए टू वन ए टू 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 ए टू थ्री ए थ्री वन ए थ्री टू ए थ्री थ्री जिए हो गई फैक्टर मैट्रिक्स क्या होगी फैक्टर मैट्रिक्स ऑफ ए ठीक है अब यह वन वन की वैलू कैसे निकालने की तरीका समझी है मैं आपको एवन वन निकाल के दिखाता हूं माइनस वन की पावर वन प्लस वन यहां पर वन है वन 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 यह 11 और यह वन वन पड़ेंगे तो कर देंगे अगर यहां two three होता था तो प्लस थरी करते यह one माइनस न की पावर और उसके बाद लगाते हैं एक डिटरमेंट अब आते हैं इस डिटरमेंट में वैल्व क्या पॉटब करेंगे तो वह ए वन वन का मतलब है फिस्ट रो का फिस्ट कॉलम फिस्ट रो यह फिस्ट रो है इसका फिस्ट कॉलम यह इसका इसके रिस्पेक्टिवली यानि कि अगर हम बात करें यह लाइन और यह लाइन कट जाएगी जो बचेगा वह बचेगा वन माइनस टू जीरो एंड थ्री यह वैलुज हम इसमें ए वन वन के मैको फेक्टर मैट्रिक्स में लिखेंगे इसके बाद सब्सक्राइब इसको सब्सक्राइब इसको स्थाइब गया इसको देखने की कोई जरूत नहीं है तु आपको सिर्फ समझाने की लिए इसकी जगे मैं रिप्लेस करता हूं यहां पर लिखाया यह यह पर लिखगा लिख ऑई एक आपको पहली रोक निकाल के दिखाता हूं बाकिया आप रोप निकाल के बिज़ बताएंगे मैंनेस वन की पावर वन फ्लस तू उसके आगे इंटू में है यह जो नीचे लिख रहा हूं सुरी डेटर्मेंट बनाएंगे आपके से डेटर्मेंट बने गया वन टू मैं यह और यह जाएगा नहीं यह नहीं जाएगा सेकंड कॉलम कटेगा थी और माइनस टू बचेंगे बचेंगे वन और थी बचेंगे विद्ध कि इसे सॉल्व करेंगे थी कि तो माइनस वन की पावर हो गया गया और थ्रिट इसन नाइन हो गया मैनस माइनस प्लस हो गया तू बंस राट टू हो गया तो यह आगया माइनस का 11 यहां पर हम एवं माइनस 11 पूट अप करेंगे अब इसी तरह एवं थ्री निकालेंगे जल्दी से निकाल के दिखाएए एवं थी तो माइनस वन माइनस वन आएगा मैं देखता हूं आप निकाल लिजिस्ट्री आप भी निकाल उटा माइनस वन इस तरह सारे निकाले जल्दी इस तो यह निकाली है यहां पर यह जो मैट्रिक्स आई ठीक यह मैट्रिक्स हमारी है को फैक्टर मैट्रिक्स यहां पर मैट्रिक्स और मैंे ट्रिक्ट वही ऐ गई हम निकाल लिया अब हम क्या करेंगे हम जोताrench मैंने लें सिमेंट टाइस Ox beber और मैट्रिक्स गा मैं एसका इस tulisa ब stuk इसका क्रांस ने लिए ऊपस चार्ण्टिमें कि ठीक है घ्रांस पोज ओफ फेक्टर matrix adjoint a is equal to adjoint of a is equal to transpose of factor matrix रभी जो Detroitście उसके respectively element विलब कर लेंगे 3 3 0 मैं ए लिवन i8 प्री जीरो माइनस एलेवन वन एट माइनस वन माइनस फोर माइनस वन माइनस वन फोर यह कोफेक्टर मैट्रीस का ट्रांस्पूर्ज लेने जा रहे हैं तो वह आता है अब आपसे पूछा जाएगा इसी कुशन में फाइंड आपसे पूछा जासकता है मॉट ऑफ एड्जॉइंट है या डिटर्मेंट ऑफ एड्जॉइंट है जो हमने भी निकाला है उसका डिटर्मिनेट वैलू यानि यह जो स्क्वाइर मैट्रिक से भी आपको दिखाई पड़ रही है इसको पहले डिटर्मेंट को मैं फॉर्मिल लिखिए या सीधे सीधे इसको सॉल्व करके जल्दी से मुझे इस डिटर्मेंट की वैल्यू बताईए बहुत जल्दी से 144 144 हमने इस डिटर्मेंट की वैल्यू आती है 144 ठीक है को अब बस यहां तक ही में निकलना स्टिक्ला कॉप्षिन में पृप्र से गभार रिपीट कर देते हैं रिवास करते हैं ठीक है कहा से इसटार्ट रहता हुशन इपनी क्या होता है यह कुष्चन हमन के लिए था राइन वार्प वन निकालना है तो सबसे पहले हम निकालेंगे फिर उसका डिटर्मेंट निकालने के लिए को फेक्टर मैट्रिक्स निकालना पड़ेगा तो हमने पहले स्टेप में निकाला है को फेक्टर मैट्रिक्स ऑफ-फेक्टर मैट्रिक्स ऑफ-फेक्टर मैट्रिक्स ऑफ-फेक्टर में कर दे यही हो गया हमारा अब इस मैट्रिक्स का एक डिटर्मेंट वैलू निकालें इसका डिटर्मेंट निकालेंगी तो आएगा वन फोटीफोर